हेलो फ्रेंड्स, ये गाड़ी जो है Chevrolet beat है और इस गाड़ी के अंदर छोटी सी दिक्कत थी, लेकिन वो दिक्कत इतनी बड़ी बन गई कि गाड़ी में बहुत ज़्यादा नुकसान हो गया। और वो प्रॉब्लम किसकी थी और इसके साथ कई सारी ट्रेजिडी हुई इस गाड़ी के साथ। कभी पार्ट लेने गए, कभी कुछ नहीं हुआ, कभी क्या नहीं खुला। छोटी छोटी दिक्कतें कितना बड़ा बन सकती हैं वो मैं आपको दिखाता हूँ इस वीडियो में, क्योंकि इसका अब मैं प्रॉपर तरीके से काम कर रहा हूँ। प्रॉब्लम कहाँ से शुरू हुई थी वो भी आपको बताऊँगा और फाइनल मैंने इसको क्या किया वो सारी चीज़ें इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूँगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो सबसे पहले तो आपको दिख रहा होगा यहाँ पर कि मैंने यहाँ का turbo खोल रखा है, turbo की कोर निकाल के रखी है मैंने। अब हुआ क्या था कि इस गाड़ी का turbo failure हुआ। turbo failure कितना हुआ कि इसके अंदर ऑयल, ये पूरा एग्जॉस्ट सिस्टम में ऑयल जाने लगा और turbo की कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई। turbo की कंडीशन ख़राब हुई, लेकिन मेन पॉइंट कहाँ था, क्योंकि इसकी गाड़ी की जहाँ सर्विसिंग हुई थी उस सर्विसिंग में उन्होंने एक छोटा सा मिस्टेक किया। छोटा सा क्या, अगर हम बोलें तो उसको वो बहुत बड़ा मिस्टेक है, लेकिन हाँ इस जगह पे गाड़ी के ऑनर्स को भी इतनी थोड़ी सी अपना होना चाहिए कि हम अपना सोच समझ के उस फैसले को लें और थोड़ा बहुत टेक्निकल नॉलेज उनको रखनी चाहिए। तो मेरी वीडियोस से आपको वो टेक्निकल नॉलेज मिलती है और मैं कोशिश करता हूँ कि आप लोगों को ये सारी नॉलेज दे पाऊँ जिससे कि आपको इन फ्यूचर को इस तरह की प्रॉब्लम ना आए। तो इन्होंने क्या किया, इसके जो ऑयल फिल्टर है, ऑयल फिल्टर को चेंज नहीं किया। ये यहाँ पे ऑयल फिल्टर है, ऑयल फिल्टर को चेंज नहीं किया और गाड़ी की सर्विस कर दी। सर्विस कर दी, ऑयल चेंज कर दिया। लेकिन हुआ क्या, ऑयल फिल्टर की कंडीशन ख़राब हुई और ख़राब होने के वजह से इसने क्या किया, ऑयल को अच्छे से फिल्टर नहीं किया, ऑयल के अंदर पार्टिकल्स आए जिसकी वजह से turbo failure हुआ। turbo failure हुआ, इतनी बुरी कंडीशन में हुआ कि उसके बुश वगैरह पूरे अच्छे तरह से कट गए और उसका जो फ़ैन, स्पेलर और टरबाइन व्हील थे वो भी अच्छे से कट गए। और वो कटने के बाद अब इसके बाद भी क्या होता है कि देखिए turbo अगर हम फिट कर देंगे तो वो turbo दोबारा चलेगा नहीं, दोबारा फेल हो जाएगा। क्यों? इसके ऊपर भी अभी एक मैं वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि मैंने इसका turbo खोला था, वो वीडियो भी आपको फ्यूचर में जल्दी ही मिलेगी। तो उसके भी, उसके ऊपर भी मैं आपको बताऊंगा कि वो turbo क्यों नहीं चलेगा। चलने को इसमें कहते हैं कि देखिए कोर नहीं चलती turbo की, सिर्फ कोर, इतनी कोर, इतनी कोर भी सक्सेस हो सकती है क्योंकि मेन पार्ट turbo का वही है, ये सिर्फ एग्जॉस्ट सिस्टम है। वो क्यों नहीं चलता? वो मेन उसका फंडा होता है इस वेस्ट गेट का एडजस्टमेंट। और इस वेस्ट गेट के एडजस्टमेंट को करने के लिए हमें समझना होता है कि एक्चुअल में इसकी वर्किंग क्या है। तो वो सारी चीज़ें भी मैं आपको एक वीडियो में बताऊंगा, लेकिन इसमें मैं आपको फुल डिटेल बताता हूं आखिर इस गाड़ी में प्रॉब्लम आई क्यों। देखिए प्रॉब्लम आने का जो मेन रीज़न रहा, स्टार्टिंग का प्रॉब्लम वो यहीं से शुरू हुआ इस फिल्टर की वजह से। क्यों? क्योंकि फिल्टर उन्होंने चेंज नहीं किया। चेंज क्यों नहीं किया? इसके पीछे का रीज़न ये था कि वो इस फिल्टर को खोल नहीं पाए। उनका ये कहना था कि अगर मैं ये फिल्टर खोलूंगा तो ये टूट जाएगा, आप इसको ऐसे ही लगे रहने दीजिए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन ये कोई फ़र्क नहीं पड़ता उन्होंने कह दिया, लेकिन फ़र्क बहुत ज़्यादा पड़ता था और इसी फ़र्क की वजह से इतनी बड़ी प्रॉब्लम हो गई कि ये सारा पार्ट्स इसके अंदर चले गए। अब क्या हुआ कि turbo भी फेल हुआ, turbo के मेरे साथ बहुत बड़ी कहानी भी हुई। जब हम उसको लेने के लिए गए, पहले मैं चाहता था कि इसमें कोर डालूं, लेकिन वो कोर लेने में काफ़ी चीज़ें हैं, कुछ कमीशनबाजी, कुछ मार्केट में लेने के फंडे, वो चाहते थे कि हम इसको डुप्लीकेट डाल दें, वो भी एक वीडियो में मैं आपको बताऊं। तो वो सारी चीज़ें मैं एक एक करके वीडियोस में आपको बताता रहूँगा। फिलहाल मैंने इस फिल्टर को तो खोल दिया है, ये फिल्टर मैंने लूज़ कर लिया है। कभी भी कोई चीज़ खोलने के लिए देखिए हम प्रॉपर टूल और प्रॉपर तरीके से खोलेंगे तो वो खुल जाएगा, अदरवाइज़ हम उस चीज़ को डैमेज कर बैठेंगे। जैसे कि इन्होंने पहले खोलने की कोशिश की थी तो इस चीज़ को डैमेज किया था, लेकिन हाँ मैंने इसको अभी खोल दिया है। तो इसको मैं फ़िल्टर को तो चेंज करूँगा ही, साथ में इसके साथ क्या करूँगा, इस इंजन का पूरा वॉश करूँगा। और इस बात को आप ध्यान रखिए, कभी भी turbo अगर आप चेंज कराते हैं, इंजन को वॉश करना बहुत ज़रूरी है। क्यों ज़रूरी है? क्योंकि देखिए इसके जो पार्टिकल्स हैं, यानी कि जो turbo कटा था उसके बुश कटे थे, उसके बुश वगैरह, वो सारी चीज़ें ऑयल में मिक्स हो चुकी हैं। अब जब वो ऑयल में मिक्स हो चुकी हैं तो आपके इंजन को तो वो डैमेज करेंगे ही करेंगे, लेकिन सबसे सेंसिटिव पार्ट जो है वो गाड़ी का turbo है और वो turbo को सबसे ज़्यादा इफेक्ट करेगा। तो इसके लिए कभी भी आपको करना हो तो इसके लिए इंजन को वॉश कीजिए। इंजन वॉश करूँगा मैं, इसका फिल्टर वगैरह सारे क्लीन करूँगा और जो जो काम करूँगा वो सारे वीडियोज़ में बताता चलूँगा। लेकिन हाँ, ये इंट्रोडक्शन वीडियो आपको देना ज़रूरी था ताकि इससे आप सावधान रहें, क्या-क्या चीज़ें हमको कैसे करना चाहिए और थोड़ा बहुत टेक्निकल नॉलेज हम लोगों को होना बहुत ज़रूरी है अगर हमको गाड़ी रखनी है तो। उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो से आपको कुछ ना कुछ सीखने को ज़रूर मिलेगा और इसके आने वाले पार्ट्स में आपको इससे भी ज़्यादा सीखने को मिलेगा। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.